नमस्कार स्वागत है आपका आपकी साथ मैं अकांगशन राजपूद गोरकपूर में आज सीम योकी टिफिन पर चर्चा करेंगे उन्हें जन विश्वास जीतने का मंत्र देंगे ये कारकरम गोकूल अथिती भवन में आयुजित किया जाएगा टिफिन पर चर्चा कारकरम प्रधान मत्री नरेंदर मूदी के 9 साल के सफल कारकाल के उपलक्ष में बीजेपी की और से चलाए जा रहे महीने भर के विशेश संपर्क महा अभ्यान का हिस्सा है कारकरम में शामिल कारकरता अपना टिफिन लेकर आएंगे और सहभूच करेंगे टिफिन पर चर्चा के दोरान मुख्यमंत्री कारकरताओं को जनता तक प्रभावी ढंक से अपनी बात पहुँचाने के संबंद में टिफ्स देने वाले हैं यानि सीम का कारकरम है आपको ये बताएं कि पाची कारकरताओं को यहाँ पर मंत्र दिया जाएगा अब से कुछ देर बाद आप तस्वीर देखेंगे जब सीम योगी जन वैश्वास जीतने का मंत्र देंगे सभी कारकरताओं को और इस वक्त हमारे से योगी विने हमारे साथ गोरकपुर से जुड़ रहे हैं विने करू करते हैं सीधा वेने अभी की तस्वीर वहां से क्या और कितना वक्त लगेगा कारकरम की शुड़वात कितने बज़े जी बतादे कि अब से कुछी मिन्टों बाद मुख्यमंत्री योगी आदितनात यहाँ पहुचेंगे कि यहाँ टिपिन के साथ एक दूसरे के साथ भोच करेंगे और दोजार चौबिस की जो रणनीती है मुख्यमंत्री योगी आदितनातों तयार करेंगे जैसे परदान मंत्री नरद मोदी के 9 साल पूरा हुए हैं सेवा, सुसासन और गरीब कल्याण जो योजनाए हैं जो गरीब कल्याण की योजनाए हो जनता तक जो पहुच रही है उसके वारे में बताएंगे और उसके साथ ही अपनी बात जनता के बीच कैसे पहुचा है इसको लेकर चर्चा होगी और हमारे साथ इसमा महानगरत जक्ष राजेश गुत्ता जी है इनसे भी बादशीत करेंगे इनसे भी जानेंगे कि आज की जो बैठाक है वो कितना मात्पुन होने वाली है सर आज की जो बैठाक हैं किस तरह की बैठाक है और किस तरह का 2024 लोग सबाट चुनाओं में किस तरह का ये कारिकार साविक है देश के सस्वी परदानमंत्री आदरणी नरेंदर मोदी जी के जो एतिहासिक 9 वर्ष के कारिकाल पूर्ड हुए हैं उस उपलक्ष में पूरे प्रदेश में नहीं पूरे देश में ये एक महीने का विशेश वियान चलाया जा रहा है जो महा जन संपर का वियान उसी के निमित आज गोरकूर सदर विधान सभा की इस वरिष्ट कारिकरता टिपिन वैठक में आज यहां हम सभी एकत्रित वोर हैं जिसमें हम सभी के लोक प्रिय मुख्यमंत्री और जो गोरकूर सहर से विधायग भी हैं बिधान सभा गोरकूर सभा की वैठक में रहने वाले हैं और उसमें स्रेष्ट मार्कदर्सन हम सभी को फ्राप्त होगा कितने कारकरता इस पैठक में सामिलोंगे और टिपिन का भी कारकरम रखा गया टिपिन का सबोज भी करेंगे इसमें जो हमारे पूरू के वरिष्ट पदादीकारी कारकरता है और जो वरतमान के पदादीकारी कारकरता है एसे कारेकरताओं को बुलाए गया है और साथ में उनसे बारता होगी और प्रदानमंत्री जी का सब लोग संभोधन सुनेंगे मारक दर्सन सुनेंगे उसके बाद साथ में सामोहिक सभी लोग जो अपने अपने घरों से टिपिन लेके आए हैं सभी लोग टिपिन करेंगे एक साथ बैटके भोजन करेंगे एक रूपता का भाव दिखेगा थाकि हम सभी 2024 के इस एतिहासिक चुनाव में पुझ योगी आदितनाजी के अगवाई में उत्तर प्रदेश की 80 के 80 सभातीट और देश के सस्वी प्रदानमंत्री नरंद्र मोदी जी के निर्थित में पुना देश में एक पूर्ण बहुमत की सरकार बनावें इस निमित ये कारिकरम आयो जी थे जो कारिकरता है वो भी अपने टिपिनों के साथ पहुचे है जो टिपिन लेकर पहुचे है उनसे पहले बात करेंगे चाचा क्या नाम है कहां से आए हैं मुझे बीरिन साही एडुकर करते हैं महीं बेतिया आते से हूँ टिपिन लेकर पहुचे है क्या है टिपिन में इसमे पास बिभी है। मेना सिर्वास्तो है नेताजी सुवास्चन बोर्ष से आई हूँ और भुजिया सब्ची है और प्राठा कुद बनाई है कि बच्ची है आप बाच्चित करते रहे हैं मैं वापस अभी आपके बास लोटोंगे इस वक्त दो खास मेमान भी हमारे साथ जोड़ रहे हैं अशोक पांडे जी प्रवक्ता बीजेपी से हमारे साथ जुड़ेंगे जेपी पांडे प्रवक्ता समाजवाधी पाठी से हमारे साथ जुड़ेंगे रोक करेंगे दोनों का एक ही करके लेकिन इस वक्त हमारे सेयोगी मयूर भी हमारे साथ लखना उससे जुड़े हुए मैयूर का पहले रोक कर लेते हैं मैयूर चुकि टिफिन पर चर्चा करेंगे सीम योगी क्या ऐसी भी खबरे हैं कि प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी भी वच्छवली जुड़ सकते हैं मुख्यमंत्री योगी आधितनाद करने जा रहे हैं गोरकपूर से लेकिन इस वक्त हमारे साथ राजमंत्री दानिश आजाद अंसारी जी है उनसे पूछते हैं कि सर ये जो टिफिन बैठक की शुरुआत कल से हला की होनी थी गटना के चलते नहीं हो सकी आध से मुख्यमंत्री जी इसकी शुरुआत कर रहे हैं इसका मोटिफ क्या है क्या फायदा मिलेगा आपको इसका चुनावों में देखिए भारते अंदर पार्टी चुनाव के दिश्टिकत और फायदे नुक्सान के दिश्टिकत कोई काम नहीं करती हमारा लक्ष यह है कि हम समाज के बीच पे रहके कैसे परस्पर सयोग से अच्छे समवाद के साथ समाज को बहतर दिशा में आगे ले जाएं समवाद इस्थाबिप करके कैसे सरकार की योजनाओ को धरातर पर और बहतर तरीके से उसको लागू कर पाएं समवाद करके कैसे सरकार की योजणाव को हम और अच्छा और बैतर बना सकते हैं इन जीजों के बारे में बात करें सघरात्मक जो है समवाद यह हमेशा भारते रतापर्टी की पहल रही है और भारतियंदा पर्टी ने हमेशा आगे बढ़के समाज के साथ परस पर सयोग से विकास को सुनिशित करना तैय किया है निशित और पर यह जो महाजन संपर का भ्यान है इसका लक्ष यही है कि किस तरीकी से केंदर की जो हमारी मोडी जी की सरकार है जिसने हमेशा जन जन के विकास के लिए पूरी इमानदारी से काम किया हम आग लग्षा यह लग्ष रहा है लेकिन दानेशी आप हम देख रहे हैं ट्रेंड जो है राजनीती का थोड़ा चेंज जो एडी जिस रास्ते पर आप लोग चलते हैं जो योजना आप लोग लाते हैं जिस पत समाजवादी पार्टी को एक सीरे से जंता लेना कार दिया है और भारत्य अंता पार्टी ने पहले शुरुवात सही अपने जबसे इस्थापना होई है उसका एक ही मक्सद रहा है जंता के बीच में रहके जंता के साथ समवाद करके तरक्की को तरफ समाज को आगे ले जाना यह हमेशा हमारे प्राथमिकता रही है आप हमारे प्रधान मंत्री जी हो हमारे माननी मुख मंत्री जी हो हमारे उत्तर प्रदेश का कोई मंत्री कोई विधायक सांग गठन का कोई पतादेकारी हो आप हमेशा देखेंगे कि हम जंता के बीच में रहते हैं अभी जब योगी कस्भों में जाके जंता से संवाद रिसथाबित करते थे हम हमेशा जन्संबाद जंसंपर के कारिकरम करते हैं इस महात जंसंपर का व्यान में में ये जो टीफिण बैठ अबने आपने एक अनुठी तरीके की पहल है जिसमें इसका सबसे अच्छी बात क्या है कि हम अपनी टिफिन या अपना लंच बाक्स खुद लेके जाएंगे गाव में जाएंगे कस्बों में जाएंगे महलों में जाएंगे और वहां हम अपने टिफिन के साथ बाकी लोग भी आएंगे टिफिन अपनी लेके य विकास की बात जब करेंगे तो निशीत और पे हमारा भारत परम वैभों पे पहुंचेगा सर इसको इस तरीके से समझा जाए जैसे स्कूलों में हम देखते हैं कि अजाती धरन के बच्चे एक साथ बैठके खाना काते हैं आदान परदान करते हैं चीजों का तो वह जो आपस में चोटे बच्चों में कभी आज जाती धर्म को लेके कोई बेदबाव नहीं रहता है आपस में प्रेयम बढ़ता है और देखिए कि हर चुनाव दर चुनाव आप देख सकते हैं कि हर जाती धर मजब के वेडियो को हमने तोला है आज भार्तिय अंत्या का विश्वास जो है जो हमारे पार्टी पे विश्वास है ये सभी तरीके के जाती धर मजब के लोग का है ठीक है मैं यूरा बात्चीत करते रहें मैं अभी वापस आपके पास रोटूंगे और जो